हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मेरी रसोई में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सरसों का साग। और ये मैंने सरसों, बथुआ, मेथी और पालक ले लिए हैं और मैंने इनको अच्छे से धो लिया है। और धोने के बाद अब मैं साग को काट रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक किलो साग लिया है, जिसमें आधा किलो मैंने सरसों ली है और आधा किलो बाकी की तीनों चीज़ें बथुआ, पालक और मेथी लिए हैं। आप अगर इनमें से किसी चीज़ को आपको नहीं मिलती है तो आप पालक और खाली सरसों भी बना सकते हैं और बथुआ, पालक और सरसों भी बना सकते हैं। और तीनों चीज़ें अगर आप डालेंगे तो काफ़ी स्वादिष्ट साग बनेगा। और साग आप कई तरीके से काट सकते हैं, इस तरह भी काट सकते हैं और आप बाज़ार से कटवा कर भी साग ला सकते हैं और मशीन से भी काट सकते हैं। और अब हम साग को उबालेंगे। हम काफ़ी जल्दी साग को बनाने वाले हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस तरीके से। एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक डाल लिया है और आधे से थोड़ा ज़्यादा ग्लास हम पानी डालेंगे और चार से पाँच सीटी हम कुकर में लगाएँगे। ये तीन से चार मैंने हरी मिर्च भी ले ली है। और अब हम मीडियम फ्लेम पे पाँच सीटी लगाएँगे कुकर में और हमारा साग अच्छे से पक जाएगा। और ये देखिए पाँच सीटी लगने के बाद साग बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। और अब हम साग को मैश करेंगे। ये भी हम बिल्कुल नई तरीके से करेंगे। और इसके लिए हमें साग में डालने के लिए थोड़ा आटा भी चाहिए। और मैंने पाँच से छः चम्मच यहाँ पर आटा ले लिया है। मैंने तीन चम्मच आटा गेहूँ का और तीन चम्मच बेसन लिया है। यहाँ पर आप मक्की का आटा भी ले ले सकते हैं। और अब हम मिक्सी के जार में साग को मैश करेंगे। मैंने आधा साग एक बार में डाल लिया है और तीन चम्मच मैंने आटा और एक कप पानी डाल के मैंने तीन से चार सेकंड के लिए मिक्सी को चलाया और ये हमारा साग बिल्कुल अच्छे से मैश हो चुका है। और ये दूसरी बार मैंने डाल के आधा साग मैश कर लिया है और ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा साग हमारा तैयार हो गया है और आटा भी आसानी से बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है साग के अंदर और हमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ी है और एकदम जल्दी भी ये साग बन जाता है और बग़ैर मेहनत के। और ये आसान तरीका है बिल्कुल। और अब चार से पाँच मिनट के लिए मैंने मीडियम फ्लेम पे इसको साग को पका लिया है।
और यहाँ पर मैं ये पनीर साग में डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और मैंने मैश करके पनीर को डाला है, आप पीसीज में भी डाल सकते हैं। और ये एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर डाला है। तीन से चार हमने हरी मिर्च भी डाली थी और ये मैंने यहाँ पर हींग डाला है। एक चम्मच हींग काफ़ी ज़रूरी है साग में डालना, ये अच्छे से साग को पचने में हेल्प करता है। हींग हमें ज़रूर साग में डालनी चाहिए। और अब ये दो से तीन मिनट मैंने साग को पका के तैयार कर लिया है बिल्कुल। और अब हम लगाएँगे तड़का। और तड़के के लिए मैंने तड़का पैन ले लिया है और दो से तीन चम्मच इसमें सरसों का तेल मैंने डाला है। यहाँ पर आप देसी घी भी ले सकते हैं। देसी घी में आप साग को तड़का लगा सकते हैं। और एक चम्मच मैंने डाला है जीरा। और जीरा अगर आपको साग में नहीं है पसंद तो आप नहीं डालेंगे और सीधा लहसुन प्याज डाल लेंगे। और मैं यहाँ पर जीरे का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये मैंने एक प्याज मीडियम यहाँ पे काट के रखी थी और चार से पाँच लहसुन की कली और आधा इंच मैंने अदरक छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था। और ये तीनों चीज़ें मैंने अच्छे से फ्राई कर ली हैं। और ये अच्छे से हमारा तड़का तैयार होने जा रहा है। और अब मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है।
यहाँ पर नमक डालने से टमाटर अच्छे से गल जाते हैं और ये हमारा तड़का बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अब हम इसको साग में मिक्स करेंगे और ये हमारा साग बिल्कुल तैयार हो जाएगा खाने के लिए। तड़का डालने के बाद स्लो फ्लेम पे हम एक मिनट के लिए साग को और पकाएँगे ताकि ये तड़का साग में अच्छे से मिक्स हो जाए। और बहुत ही आसान तरीका है ये साग बनाने का। और इस तरह से आप साग ज़रूर बनाइए। बिल्कुल आसान है साग बनाना, मुश्किल नहीं है और आपने देखा भी होगा। और ये मैंने साग को सर्व कर दिया है मक्खन के साथ। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए।